सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं धान की फसल में पानी का महत्व। जैसे कि हम सब जानते हैं, मनुष्य, जीव, पौधे और फसलें, ये एक सबसे महत्वपूर्ण योगदान होता है पानी का। तो धान की फसल की रोपाई शुरू हो चुकी है। तो धान की फसल में अगर हम पानी water management को सही से लेकर चलते हैं आखिर तक, शुरू से लेकर आखिर तक, तो हमारी फसल ग्रोथ भी अच्छा करती है, पैदावार भी अच्छी मिलती है और रोग भी बहुत कम आते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को प्रेस कर लें। सबसे मुख्य बात यह है किसान भाइयों, धान की फसल में पानी जो है वो सत्तर परसेंट तक योगदान रहता है फसल की ग्रोथ, टिलरिंग, ज़्यादा फुटाव के लिए। और जैसे कि बात हम फिर करने जा रहे हैं, दो से तीन या पाँच वर्ष तक अंदर अंदर एक बार आप लोग मिट्टी की जांच ज़रूर करवाना चाहिए। मिट्टी की जांच से पता चलता है कि हमारा पानी कैसा है, ज़मीन का पानी कैसा है, नंबर एक पानी है, नंबर दो है, खारा पानी है। तो इस पे हम थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, तो आगे हम सही से इसके ऊपर काम कर सकें जब हमको पानी का पता चलता है। अब बात आती है, जब हम धान की रोपाई करते हैं उस समय पानी भर के खेत की तैयारी की जाती है। तो खेत में पानी ज़्यादा ना भरें। खेत की तैयारी के समय लगभग डेढ़ से दो इंच पानी रखना चाहिए जब रोपाई ट्रांसप्लांट का कार्य चलता हो। उसके बाद में जो पानी आप लोगों को रखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेंटीमीटर से ज़्यादा धान की फसल में पानी को ना भरें। इसके कई मुख्य कारण ये भी हैं कि धान की ग्रोथ आपके टीलर जो हैं वो नहीं होंगे, ज़्यादा ज़्यादा टीलर नहीं बनेंगे। आपने पानी को ज़्यादा अगर भर दिया है, लिमिट से भी ज़्यादा, तब भी आपकी फसल जो है, आप जो भी प्रयोग करेंगे, आपकी धान की फसल ग्रोथ अच्छी नहीं करेगी। तो किसान भाइयों, ग्रोथ प्रमोटर के लिए बहुत कुछ हम लोग प्रयोग करते हैं, मार्केट से लाके हम लोग धान की फसल में बहुत कुछ डालते हैं, लेकिन बात आती है पानी। अगर हम पानी को मैनेजमेंट को सही से लेकर नहीं चलेंगे तो वो सब डालना बेकार हो जाएगा। इसलिए धान की फसल को आप लोग पानी से ज़्यादा भर के ना रखें। अगर पौधे ज़्यादा अगर पानी में डूब भी जाते हैं, ज़्यादा ऊंचाई तक पानी रह भी जाता है, तो वहाँ से आपके टीलर नहीं निकल पाएंगे। और साथ में किसान भाइयों, पंद्रह दिन के बाद एक बार पानी को ज़रूर सुखाना चाहिए, यानी खेत में जो है हवा लग जाए, धूप प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है वो मिट्टी पे अच्छे तरीके से लगे, जब प्रकाश मिट्टी पे लगेगा धान की फसल में, आप लोगों को अपना खेत देख के ही काम करना होगा। यानी इतना भी खेत को ना सुखा दें कि जो ज़मीन है आपकी वो फट जाए, जैसे लाइनिंग बन जाती है, ज़मीनें फट जाती हैं, जिसको दरार भी बोला जाता है, इतना भी नहीं सुखाना है। और किसान भाइयों, जब पंद्रह दिनों के अंदर आप एक बार खेत को हवा लगवा देते हैं, उसके बाद पानी से भरते हैं, अच्छा रिजल्ट मिलता है। क्योंकि जो ऑक्सीजन ब्लॉक होने से हमारी नाइट्रोजन जिंक की कमी भी बहुत आती है अगर हम पानी को ज़्यादा भर के रखते हैं। तो इसलिए किसान भाइयों, इस बात को आप लोग ज़रूर ध्यान में रखना है। अब यूरिया की बात आती है। जब हम पहली यूरिया धान की फसल में देते हैं बेसल डोज छोड़ के, यानी पंद्रह दिनों के बाद, बीस दिनों के बाद भी किसान भाई प्रयोग करते हैं पहली यूरिया। उस समय यूरिया प्रयोग करते समय किसान भाइयों, खेत के अंदर पानी नहीं होना चाहिए। कुछ किसान पानी के अंदर यूरिया को डाल देते हैं, लेकिन ऐसा ना करें, पानी को बिल्कुल खेत से बाहर करें, उसके बाद यूरिया डालें। तीसरे दिन फिर उसी खेत में पानी को अच्छे तरीके से आप भर सकते हैं। इससे रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा, सौ परसेंट रिजल्ट नाइट्रोजन का जो है वो पौधों को मिल जाएगा। तो जो मैंने आप लोगों को water management के लिए बात की है, इस पे आप लोगों को मुख्य ध्यान रखना है और पौधे लगाते समय भी ध्यान रखना है कि जो आप पौधे लगाएं लेबर से वो ज़्यादा गहरे ना लगें। अगर पौधे ज़्यादा गहरे लग जाएंगे तब भी आपके टीलर ज़्यादा नहीं निकल पाएंगे, वह पौधा ग्रोथ नहीं कर पाएगा। इसलिए एक से डेढ़ इंच पौधा गहराई में लगना चाहिए। तो किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो मिस ना हो, सभी समय से आप लोगों को वीडियो मिले। जय हिंद, धन्यवाद।